हेई गाइज वेलकम तो अनादर वीडियो आफ वेब डेव क्लाउड आज की इस वीडियो में हम एक्सप्लोर करेंगे कोगनिटो ऑथोराइजर के बारे में तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो कोगनिटो ऑथोराइजर का यूजज एपी आई एंडपोइट को वेलिडेट करने के लिए होता है कोगनिटो ऑथोराइजेशन परफॉर्म करने के लिए हमें चाहिए एक कोगनिटो यूजर पूल जो कि हमें पहले से क्रियेट कर लिया है कोगनिटो यूजर पूल क्रिय आई बटन में है इसी वीडियो में, in case you don't know how to create Cognito User Pull, और next हमें चाहिए एक API Gateway, जिसमें हम अपना endpoint create करेंगे, और उसको कोई एक Lambda function से attach करेंगे, for the sample response, तो चलिए create करते हैं एक नया API Gateway, तो यहां से API Gateway search कर लेते हैं, और new tab में open कर लेते हैं, और यहां से create कर लेते हैं, public REST API, build, okay, REST API, new API, API name, let's say, Cognito Auth, description, let's leave it blank, endpoint type regional, and create API, okay, अभी API है, वो create हो चुगी है, अभी हमें create करना है, इसके अंदर, एक method, तो method create कर लेते हैं, और इसके साथ अटेज करने के लिए, एक lambda function, जो key again, यहां से search में जाके, lambda, और यहां से एक lambda function create कर लेते है, for sample response, let's say, Cognito Auth, lambda, okay, environment runtime is node.js, और यहां से create कर लेते हैं, create function, और यहां पर response string में थोड़ा सच चेंज कर लेते हैं, response for Cognito Authorizer, और इसको deploy कर देते हैं, ताकि changes reflect हो जाए, अब हमें यह जो lambda function, Cognito Auth Lambda हमने create किया है, वो जाके यह API end point से attach करना है, यहां से lambda proxy, और यहां से इसको reload करना बड़ेगा, कि यहां भी change नहीं आए है, let's reload this, और lambda proxy, और यहां से save कर लेते हैं, अब ही authorize, authorization के लिए हमें create करना है, authorizer API gateway के अंदर, तो इसके लिए हमें जाना है, from left panel, we need to choose authorizers, और यहां से हमें create करना है authorizer, authorizer का नाम रखते हैं, कोग्निटो, और टाइप, दो टाइप अवेलेबल हैं, basically lambda और कोग्निटो, तो अभी के लिए हम select करते हैं, कोग्निटो, और यहां पर हमें, कोग्निटो यूजर पूल का, नाम अटेज करना है, जो की है sample user pull, token source, जो की authorization का, जो token है, वो कौन से header में जाएगा, तो header का नाम है authorization, और यहां से create कर लेते हैं, अभी यह authorizer create हो गया है, हमारे API gateway के अंदर, इसको attach करना है, हमारे endpoints से basically, so resource, और यहां पर get में, अभी यहां पर अगर हम देखे, यह जो हमारे endpoints है, तो यहां पर authorization none दिखा रहा है, जैसे ही हम अपना authorization update करेंगे, यहां पर cognitive user pull show करने लगेगा, तो इसके लिए चले जाते हैं, get method में, और यहां पर method request में से जाके, authorization में, हमने जो authorizer create किया है, वो ओटेज कर देते हैं, cognitive auth, जो की cognitive authorizer है, और यहां से update कर देते हैं, अभी यह authorization है, API endpoints का वो हो चुका है, अभी हमें यह endpoints को, कोई एक stage पर deploy करना है, तो यहां से click करेंगे, deploy API, new stage, suppose let's say, day of, deploy, तो मैं यह मिल गया है, invoke URL, यहां से copy कर लेता है, और postman में जाके, paste कर देता है, और click on send, तो यहां पर आप देखेंगे, let me make it big, कि अभी response आया, 401, मतलब unauthorized, क्योंकि, इसको authorize करने के लिए, हमें token चाहिए, जो कि हमें, obtain करना है, user pool में से, user pool के user से, basically, तो इसके लिए हमें, चले जाना है, फिर से console में, और console में, जाके हमें, search करना है, user pool, जो कि हमने create किया है, यह sample user pool, और, इसमें, app integration में, हमने जो client, create किया है, उसके hosted UI में, चले जाना है, basically, sign up और sign in के लिए, ताकि, इसके end में, जो हमें user मिलेगा, उसकी help से, हमें, API endpoint को, access करने के लिए, token मिलेगा, तो इसके लिए, यह hosted view, UI वाले, link पे, click कर देते हैं, एक private window में, ताकि, session, destroy हो सके, easily, और यहाँ पे हमें, कोई एक user का, registration करना है, suppose, let's say, user1, और यह user, चो हम अभी create कर रहे हैं, उसकी help से, हमें token मिलेगा, और वो token की help से, फिर हमें, API endpoint को, call उगर पाएंगे, और यहाँ पे, email देते हैं, let's say user1, at the rate, mailinator.com, और password देते हैं, और sign up, verification code के लिए, mailinator चेक कर लेता है, public inbox में, let's say user1, okay, here is our verification code, और अब हमारा लॉग इन हो जुका है, तो अभी देखेंगे यहाँ पे, user pool में, तो इसके नाम का एक user आ जाएगा, sample user pool में, users में अगर हम देखें, तो यह हमारा user1 है, वो create हो चुका है, अभी हमें अप्टेन करना है, token, sign in की help से, तो इसके लिए अगेन चले जाते हैं, app integration में, अगेन हमें open करना है, hosted UI, app integration में, app client, और यहां से, click कर लेता है, ओके अभी यह बंद करना पड़ेगा, एक नएा session सुरू कर लेता है, और यहां पर हमें करना है, sign in, और यहां पर मुझे कुछ change भी करने है, ताकि token मिल सके, Cognito user pool create करने वाली वीडियो में, हमने देखा था, कि अगर हमें token obtain करना है, तो हमें user pool में, implicit grant वाला setting है, वो enable करना पड़ेगा, तो देख लेते हैं, कि वो enable है या नहीं, तो इसके लिए जाते हैं, client में, और यहाँ पर अगर हम देख है, और ग्रांट टाइप में, तो authorization code grant, यान की code, sign in के end पर हमें code मिलेगा, और implicit grant, मतलब sign in के end पर हमें token मिलेगा, तो दोनों ही type enable है, तो उसके लिए हम, यहाँ पर change कर लेते हैं, from code to token, enter, और अब हमें, यहाँ पर sign in करना है, using user1, that we just created, test before, ओके, तो अभी हम, हमें यहाँ पर मिल रहा है, id और access token, तो इसको हम copy करके, basically id token वो है, जिसमें, user related सब information रहती है, यहाँ पर JWT में, pass हुआ है, तो यहाँ पर सब दिखा रहा है, उसके related information, जैसे कि email है, AUD है, etc, तो अभी यह, हम कोई editor में, paste कर लेते हैं, let's say, और, यहाँ इसमें से, id token, extract कर लेते हैं, तो यह हो गया, हमारा id token, बाकी delete कर देते हैं, इस, access token और, बाकी और, अभी, इसको हम copy कर लेंगे, और, पोस्ट में में, जो कि यह, जो response है, वो unauthorized था, क्योंकि हमने, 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 यह जो, day of stage है, उसमें, authorization set कर दिया है, तो इसके लिए, हमें, authorization में जाके, let me make it small, यहाँ पर, bear token, पास करना है, ताकि, इसका, response हमें मिले, तो, जैसे हमने, token पास किया, हमारा, authorization है, वो grant हो गया, और, यहाँ पर, हमें, response मिल रहा है, from the lambda function, which is, response from, cognitive authorization, यहाँ पर message, cut हो गया है, शायद, कोई mistake हो गई हो, lambda के function में, तो, यह है, कैसे हम, create करेंगे, cognitive authorizer, और, कैसे हम, उसको attach करेंगे, API gateway में, और, कैसे इसका, usage होगा, कैसे हमें, ID token को, obtain करना है, basically, यह चीज, हम, before, checking into the, postman, we can also check into the, AWS console, तो, उसके लिए, हमें यही token को, check करना है, AWS console में, तो, उसके लिए, चले जाते हैं, console में, और, API gateway में, अगर हम, जा के देखें, resources में, तो, यहाँ पर भी हम, यह चीज, test कर सकते हैं, यहाँ पर, अभी यहाँ पर, तो, response from, cognitive authorizer, दिखा रहा है, लेकिन, अभी हमें, authorizer को, test करना है, तो, इसके लिए, चले जाता है, authorizer में, और, यहाँ पर, click कर लेते हैं, test, और, authorization header है, अगर, हम, यहाँ पर, direct test करेंगे, तो, यहाँ पर, दिखाएगा, unauthorized request, लेकिन, अगर, हम, ID token को, यहाँ पर, provide करते हैं, और, इसके बात, test करते हैं, तो, यहाँ पर, response 200, मिलेगा, और, वही, जो, चीज़े, जो, ID token में है, वो, decoded होगे, यहाँ पर आएगी, basically, वही, जो, हमें, यहाँ पर, jwt.io, पर, मिल रही थी, basically, जो, payload है, वो, तो, वही, चीज़, हम, यहाँ पर, भी, test कर सकते हैं, अगर, हमे, coding, यह, किसी, और, चीज़, में, अगर, implement करना है, तो, उससे पहले, अगर, हमें, testing करना है, और, हमारा, जो, ID, token है, वो, valid है, या, नहीं, तो, उसके लिए, direct, यहाँ पर, भी, check कर सकते हैं, तो, यह, था, video, cognitive, authorization, के बारे में, hope, यह information अपको अच्छी लगी हो, तो, मिलते हैं, next video में, till then, have a nice time.